चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन जरूर दबाएँ।
कस्बे के पंचबाल्यती दिगंबर जैन मंदिर में गत रात्रि करीब एक बजे अज्ञात बदमाशों द्वारा चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया, जिसकी पूरी घटना मंदिर में लगे सीसीटीवी कैमरे में भी कैद हो गई। कैमरे के कैद हुई घटना के अनुसार रात्रि करीब एक बजकर छह मिनट पर मंदिर के मुख्य द्वार पर लगे चैनल गेट के दो तालों को तोड़ा, जिसके बाद तीन बदमाश मंदिर में प्रवेश हुए। बदमाशों की नजर मंदिर के बाहर लगे कैमरे पर पड़ी तो बदमाशों ने कैमरे के तारों को ही खींचकर तोड़ दिया, जिसके बाद कुछ देर तक तो इधर उधर झांका। उसके बाद एक तेईस बजे करीब मंदिर के अंदर गेट पर लगे तीन तालों को तोड़ते हुए प्रवेश किया। अंदर जाते उन्हें और कैमरा दिखाई दिया तो उस पर भी कपा डाल दिया, लेकिन बाकी के दो कैमरों पर बदमाशों की नजर नहीं पड़ी, जिससे कि सारी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। जिसके बाद उन्होंने सबसे पहले मंदिर की वेदी में प्रवेश किया, वहां भगवान को धारण किए छत्रों को उठाया, जिसके बाद मंदिर के दानपात्र को तोड़ने का भी प्रयास किया, लेकिन दानपात्र नहीं टूटा तो दानपात्र ही उठा ले भागे। जिसके बाद चोर मंदिर के तल पर बने स्वाध्याय भवन के गेट के नकुचे को तोड़ अंदर घुसे, जहां भी शास्त्रों व सामान को इधर उधर बिखेरा, लेकिन वहां कुछ नहीं मिला। करीब एक घंटे तक चोरों धमाल मचाने के बाद बदमाश दो बजे वहां से भाग निकले। घटना की जानकारी ग्रामीणों को जब मिली तब सुबह मंदिर का पुजारी पाँच बजकर पैंतालीस मिनट पर मंदिर में साफ सफाई करने पहुंचा तो उसने सब तरफ ताले टूटे देखे तो हल्ला किया, जिसके बाद देखते ही देखते समाजजन व ग्रामवासी इकट्ठे हो गए। जिसके बाद इधर उधर छानबीन की तो छानबीन के दौरान एक खेत में दानपात्र टूटा मिला। अब मंदिर के शील्डे भी वहां ही बिखरी मिली, जिसके बाद समाजनों की ओर से कानोट थाने में सूचना दी। सूचना पाकर कानोट थानाधिकारी घेवर चंद मय जाप्ते घटना स्थल पहुंचे। अब मौका पर्चा बनाया व आसपास के क्षेत्रों में लगे सीसीटीवी फुटेज को खंगाला। ट्रस्ट अध्यक्ष सुनील कुमार जैन ने थाने रिपोर्ट देकर बताया कि मंदिर से करीब 700 ग्राम चांदी के छत्र व दानपात्र में करीब 40 से पचास हजार रुपए के तकरीबन ले भागे। पांच चोरों का समूह कस्बे के रेगा मोहल्ले में भी बदमाशों की हलचल कैमरे में कैद हुई तो उसमें छह बदमाश निकले, जिसमें सभी बदमाशों ने मुंह पर बांध रखा था वह हाथों में सरिये व लठ लेकर आए थे। दिन भर रही चर्चा दिगंबर जैन मंदिर में हुई चोरी की चर्चा की भर लोगों में बनी रही। कस्बे के मुख्य बाजार में मंदिर में चोरी हर किसी को अचंभित कर दिया। इतना ही दिन भर सीसीटीवी फुटेज को देख ग्रामीण यह चर्चा करते नजर आए कि यह बदमाश आसपास के नहीं होकर कोई बाहर की गैंग है। इतना ही नहीं, बदमाशों के हाथों में घड़ी व अच्छे कपड़े के पहनावे से व पढ़े लिखे बदमाश होने का अंदेशा जताया जा रहा।